Good morning students, YouTube channel IndiaOldDays में आपका बहुत बहुत स्वागत। आज हम इस वीडियो में भारतीय प्रमुख चैत्य, विहार और गुफाओं के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। ठीक है, तो देखिएगा, पहले वाले वीडियोज़ में हमने बौद्ध धर्म, जैन धर्म और इतिहास के तीनों काल, इन सब के बारे में हमने जानकारी प्राप्त की थी। तो यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ ताकि आपको अच्छे से अच्छे वीडियोस प्राप्त हो सकें और आप इतिहास विषय से संबंधित जो भी एग्ज़ाम में क्वेश्चन आते हैं उनको अच्छे से सुन सकें, पढ़ सकें, समझ सकें। ठीक है, तो देखिए पढ़ते हैं भारत के प्रमुख चैत्य, विहार एवं गुफाएं। तो चैत्य गृह का अर्थ, चैत्य गृह का क्या अर्थ है? चैत्य का शाब्दिक अर्थ है चिता संबंधी। शवदाह के बाद बचे हुए अवशेषों को भूमि में गाड़कर उनके ऊपर जो समाधियां बनाई गई उन्हीं को प्रारंभ में चैत्य अथवा स्तूप कहा गया। इन समाधियों में महापुरुषों के धातु अवशेष सुरक्षित थे, अतः सत्य उपासना के केंद्र बन गए। चैत्य, सॉरी सत्य नहीं, चैत्य, चैत्य उपासना के केंद्र बन गए। कालांतर में बौद्धों ने इन्हें अपनी उपासना का केंद्र बना लिया और इस कारण चैत्य वास्तु बौद्ध धर्म का अभिन्न अंग बन गया। पहले चैत्य का यह स्तूप खुले स्थान में होता था, किंतु बाद में उसे भवनों में स्थापित किया गया। इस प्रकार के भवन चैत्यगृह कहे गए। चैत्य के चैत्य ये दो प्रकार के होते थे, जैसे पहाड़ों को काटकर बनाए गए चैत्य तथा ईंट पत्थरों की सहायता से खुले स्थान में बनाए गए चैत्य। भारतीय प्रमुख चैत्य निम्नलिखित निम्नलिखित हैं। कौन कौन से हैं भारत में प्रमुख चैत्य देखिएगा। पश्चिमी भारत में सातवाहनों के काल में अनेक चैत्यगृहों का निर्माण करवाया गया। चैत्यगृह तो कम मिलते हैं, लेकिन विहार बड़ी संख्या में मिलते हैं। समय के अनुसार इन चैत्यों को दो भागों में बांटा गया, जैसे हीनयानी चैत्य तथा महायानी चैत्य। हीनयान मत में बुद्ध की मूर्ति नहीं बनवाई जाती थी तथा प्रतीकों के माध्यम से ही उन्हें व्यक्त कर पूजा जाता था। इस दृष्टि से गुफा में स्तूप को ही स्थापित कर उसकी पूजा की जाती थी। हीनयान धर्म से संबंधित प्रमुख चैत्यगृह हैं भाजा, कोण्डाने, पीतलखोरा, अजंता, बेडसा, नासिक तथा कार्ले। ये किससे है? हीनयान धर्म से संबंधित प्रमुख चैत्य। इनमें किसी प्रकार का अलंकरण अर्थात मूर्ति नहीं मिलती तथा साधारण स्तूप ही स्थापित किया गया है। इनका समय ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी से ईस्वी सन की दूसरी शताब्दी तक निर्धारित किया जाता है।
अधिकतर चैत्यगृहों में विहार भी साथ साथ ही बनाए गए हैं। सातवाहन युगीन गुफाएँ हीनयान मत से संबंधित हैं, क्योंकि इस समय तक महायान का उदय नहीं हुआ था। अतः उनमें कहीं भी बुद्ध की प्रतिमा नहीं पाई जाती तथा उनका पादुका, आसन, स्तूप, बोधि वृक्ष आदि के माध्यम से ही किया गया है। ठीक है? प्रमुख चैत्यों एवं विहारों का विवरण इस प्रकार से देखिएगा। भाजा, यह महाराष्ट्र के पुणे ज़िले में स्थित है। भाजा की गुफाएँ पश्चिमी महाराष्ट्र की सबसे प्राचीन गुफाओं में से हैं, जिनका उत्कीर्ण ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी के प्रारंभ में हुआ होगा। ये भोरघाट में कार्ले के दक्षिण में है। इनमें विहार, चैत्यगृह तथा चौदह स्तूप हैं। चैत्यगृह में कोई मूर्ति नहीं मिलती, अपितु मंडप के स्तंभों पर त्रिरत्न, नंदीपद, श्रीवत्स, चक्र आदि उत्कीर्ण किए गए हैं। स्तंभों की कुल संख्या सत्ताईस है। यहाँ के विहार के भीतरी मंडप के तीनों ओर भिक्षुओं के निवास के लिए कोठरियाँ बनाई गई थी, जिनमें से प्रत्येक में पत्थर की चौकी थी, जिस पर भिक्षु शयन करते थे। मुखमंडप के स्तंभों के शीर्ष भाग पर स्त्री पुरुष की वृषारोही मूर्तियाँ कलात्मक दृष्टि से अच्छी हैं। दो दृश्य विशेष रूप से उल्लेखनीय हैं। पहले में रथ पर सवार एक पुरुष दो अनुचरों के साथ तथा दूसरे में हाथी पर सवार अनुचर के साथ किसी पुरुष की आकृति है। कोण्डाने यह कुलाबा ज़िले में स्थित है। कार्ले से 10 मील दूर पर स्थित इस स्थान से चैत्य तथा विहार मिलते हैं। यहाँ का विहार प्रसिद्ध है, जो पूर्णतया काष्ठ शिल्प की अनुकृति का पर तैयार किया गया है। इसके बीच का बड़ा मंडप स्तंभों पर टिका हुआ है। स्तंभों पर गज पृष्ठाकार छत बनी है। मुख मंडप की पिछली दीवार में तीन प्रवेश द्वार तथा दो जालीदार झरोखे बनाए गए हैं। भीतरी मंडप के तीन और भिक्षुओं के आवास के लिए कक्ष बनाए गए हैं। कोण्डाने के चैत्य एवं विहार का निर्माण ईसा पूर्व की दूसरी शताब्दी में करवाया गया था। अगला था पीतलखोरा। यह खानदेश में स्थित है। सतमाला नामक पहाड़ी में पीतलखोरा गुफाएँ खोदी गई हैं। इनकी संख्या तेरह है। नासिक तथा सोपारा से प्रतिष्ठान की ओर जाने वाले व्यापारिक मार्ग पर यह स्थित था। यहाँ की गुफाओं का उत्कीर्ण उत्कीर्णन भी ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी में आरंभ किया गया। पहले यहाँ हीनयान का प्रभाव था, किंतु बाद में हीनयान मत का प्रचलन हुआ। ठीक है। गुहा संख्या तीन चैत्यगृह है।
इसका एक सिरा अर्धवृत्त जो बेसर प्रकार का है। इसमें सैंतीस अठ पहलू स्तंभ लगे थे, जिनमें बारह सुरक्षित हैं। ये मंडप तथा प्रदक्षिणा पथ को अलग करते थे। स्तंभों पर उत्कीर्ण दो लेखों से पता चलता है कि पीतलखोरा गुफाओं का निर्माण प्रतिष्ठान के श्रेष्ठियों द्वारा करवाया गया था। चैत्यगृह में बने स्तूप के भीतर धातु अवशेषों से युक्त मंजूषाएँ रखी गई थी। इसमें एक सोपान भी है, जिसमें ग्यारह सीढ़ियाँ हैं। उनके दोनों ओर सपक्ष अश्व एवं उनके पीछे दो यक्ष खोदकर बनाए गए हैं। चौथी गुफा जो एक विहार थी का मुखमंडप मूर्तियों से अलंकृत था। उनके ऊपर कीर्तिमुख बनाए गए थे। छह चैत्य गवाक्ष अब भी सुरक्षित दशा में हैं। इनके नीचे उत्कीर्ण मिथुन मूर्तियाँ भव्य एवं सुंदर हैं। स्तंभों पर भी अनेक अलंकरण हैं। उन्हें दो हाथी अभिषिक्त कर रहे हैं। किनारे वाले स्तंभों पर त्रिरत्नों एवं फूलों का अलंकरण है। द्वारपालों की मूर्तियाँ काफी प्रभावोत्पादक हैं। पाँच से नौ तक की गुफाएँ विहार एवं तेरहवीं गुफा चैत्यगृह है। नवी गुफा सबसे बड़ी है। उसके भीतरी मंडप के छज्जे के ऊपर वेदी का अलंकरण है। चैत्यगृह के मंडप की दो स्तंभ पंक्तियाँ स्तूप के पीछे तक बनाई गई हैं। पीतलखोरा के चैत्य एवं विहारों पर हीनयान मत का प्रभाव स्पष्टतः परिलक्षित होता है। बौद्ध ग्रंथ महामायूरी में इस स्थान का नाम पितंगल्ले पितंगल्ले दिया गया है। अजंता महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में अजंता की पहाड़ी स्थित है। तक्षण तथा चित्रकला दोनों ही दृष्टियों में भारतीय कला केंद्रों में अजंता का स्थान अत्यंत ऊँचा है। यह ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी से लेकर सातवीं शताब्दी ईस्वी तक हुआ। दूसरी शताब्दी तक यहाँ हीनयान मत का प्रभाव था। उसके बाद महायान मत का प्रभाव पड़ा। यहाँ कुल उनतीस यहाँ कुल उनतीस गुफाएँ उत्कीर्ण की गई। इनमें चार चैत्य तथा शेष पच्चीस विहार गुफाएँ हैं। अजंता की दसवीं गुफा सबसे प्राचीन चैत्य है, जिसका काल ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी है। इसके मंडप तथा प्रदक्षिणा पथ के बीच उनसठ स्तंभों की पंक्ति है। स्तंभ बीच में चौकोर तथा अंदर की ओर झुके हुए हैं। मंडप के स्तूप के ऊपर टेढ़ी धरन स्तंभों के सिरों से निकलती हुई दिखाई गई है। इस गुफा के उत्खाता कलाकार ने इस इसे अनेक प्रकार से अलंकृत किया है। स्तूप का आधार गोलाकार है, किंतु उसके ऊपर का भाग लंबा अंडाकार है। नवी गुफा भी चैत्यगृह है। इसका आकार छोटा है। इसके मुखपट के मध्य में एक प्रवेश द्वार तथा अगल बगल दो गवाक्ष बनाए गए हैं। तीनों के शीर्ष भाग पर छज्जा निकाला निकाला हुआ है। उसके ऊपर संगीतशाला है तथा इसके ऊपर कीर्तिमुख है। इससे चैत्य के भीतर प्रकाश एवं वायु का प्रवेश होता है, होता था। सामने की ओर वेदिका का अलंकरण तथा भीतर वर्गाकार मंडप स्थित है। अजंता की बारहवीं, तेरहवीं तथा आठवीं गुफाएँ विहार हैं। बारहवीं गुफा सबसे प्राचीन है, जो दसवीं गुफा चैत्यगृह से संबंधित है। ठीक है। नौवीं नौवीं चैत्य गुहा के साथ आठवीं विहार गुहा का निर्माण हुआ। यह हीनयान से संबंधित है। अन्य गुफाएँ महायान मत की हैं। अजंता की पाँच गुफाएँ दस, नौ, आठ, बारह और तेरह, ठीक है, ही प्रारंभिक चरण की हैं। कालांतर में अन्य गुफाएँ उकेरी गई। सोलहवीं, सत्रहवीं गुफाएँ विहार तथा पहली, दूसरी चैत्य गृह हैं। ठीक है। बेडसा गुफाएँ, बेडसा की गुफाएँ कार्ले के दक्षिण में दस मील की दूरी पर बेडसा स्थित है। यहाँ की गुफाएँ अधिक सुरक्षित दशा में हैं। काष्ठ शिल्प से पाषाण शिल्प में रूपांतरण बेडसा में दर्शनीय है। चैत्य के सामने एक भव्य बरामदा है। इसके स्तंभ 25 फीट ऊँचे हैं। ये अटकोणीय है तथा इनके शीर्ष पर पशुओं की आकृतियाँ खुदी हुई हैं। कुछ पशुओं पर मनुष्य की मनुष्य भी सवार हैं, जिन्हें अत्यंत कुशलता से तराशा गया है। स्तंभों के नीचे के भाग पूर्ण कुंभ में टिकाए गए हैं। पशु तथा मनुष्य दोनों ही रचनाकार में कलाकार की निपुणता प्राप्त हुई है। वास्तु तथा तक्षण दोनों का अद्भुत समन्वय यहाँ देखने को मिलता है। गुफा के मुख द्वार को वेदिका से अलंकृत किया गया है। कीर्तिमुख में भी वेदिका अलंकरण है। समस्त मुख भाग वास्तु तथा शिल्प कला का सर्वोत्तम नमूना है। वेदिका तथा जालीदार गवाक्ष इतनी बारीकी से तराशे गए हैं कि वे किसी स्वर्णकार की रचना लगते हैं। सौंदर्य की दृष्टि से बेडसा चैत्यगृह के मुख मुखपट की बराबरी में केवल कार्ले गुफा का मुखपट ही आता है। चैत्य में अंदर जाने के लिए तीन प्रकार तीन प्रवेश द्वार हैं। बेडसा चैत्यगृह के पास आयताकार विहार है। इसमें एक चौकोर मंडप है जिसका पिछला हिस्सा वर्गाकार है। इसके तीन और चौकोर कक्ष बने हुए हैं। पूर्वी भारत के विहार। पश्चिमी भारत के ही समान पूर्वी भारत में भी पर्वत गुफाओं को काटकर विहार बनवाए गए थे। इनमें उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर के समीप स्थित उदयगिरी तथा खंडगिरी के गुहा विहारों का उल्लेख किया जा सकता है। उदयगिरी में 19 तथा खंडगिरी के गुहा विहारों का उल्लेख किया जा सकता है। उदयगिरी व्याघ्र गुफा है। खंडगिरी की प्रमुख गुफाएं देखिएगा, नवमुनि गुफा, देवसभा, अनंत गुफा आदि। इन गुफाओं का निर्माण कलिंग के चेदी वंशी शासक खारवेल, जो ईसा पूर्व प्रथम शताब्दी में था, ने जैन भिक्षुओं के आवास हेतु करवाया था। उदयगिरी की रानी गुफा सबसे बड़ी गुफा है। यह दुतल्ली है। प्रत्येक तले में मध्यवर्ती कक्ष तथा आंगन है। आंगन के तीन और कमरे बनाए गए हैं। इसमें कई मनोहर दृश्यों का अंकन हुआ है। इनमें प्रेमाख्यान तथा स्त्री अपहरण जैसे दृश्य भी हैं। गणेश गुफा में आखेट के दृश्य, उदयन वासवदत्ता एवं दुष्यंत शकुंतला जैसे कथानकों के दृश्य उत्कीर्ण किए गए हैं। विविध प्राकृतिक दृश्यों, साल भंजिका, कल्प वृक्ष आदि का भी चित्रण है। खंडगिरी की अनंत गुफा के सम्मुख अलंकृत बरामदा सात स्तंभों पर टिका हुआ है। गुहा भित्ति पर गज लक्ष्मी, कमल, नाग, मिथुन, विद्याधर युगल आदि के दृश्य हैं। कमल पर खड़ी देवी लक्ष्मी की मूर्ति सबसे विशिष्ट है। इसमें दो हाथी देवी का दो हाथी देवी का अभिषेक करने की मुद्रा में दिखाए गए हैं। उल्लेखनीय है कि उड़ीसा की गुफाओं में किसी प्रकार के चैत्य अथवा स्तूप नहीं दिखाए गए हैं, जैसे कि पश्चिमी भारत में गुफाओं में मिलते हैं। इनमें उत्कीर्ण कुछ चित्र रिलीफ स्थापत्य के अच्छे उदाहरण हैं। देखिएगा, इस वीडियो में हमने चैत्य, विहार, गुफाओं आदि के बारे में जानकारी प्राप्त की। इस टॉपिक में से आपको एक नए क्वेश्चन पक्का पूछा जाता है एग्जाम में, तो इस वीडियो को आप अच्छे से देखिएगा। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।